अलो दोस्तो तो दोस्तो आज एक ने फिर इस वीडियो के साथ सेविल इंजिनियरिंग में आप लोगा स्वागत हैं दोस्तो आज इस वीडियो में बात करेंगे कि हम लोग जो है किस तरीगे से मिजर्मेंट करते हैं लैंड को जैसे कि लैंड को अगर आपको मिजर्मेंट कर दोस्तो तो सबके लिए मेजर में आपको जरूरी होता है एक्पार and श्क् laz. आन्द फीट हम लोग जो सिवील केंश्रैक्शन मेंों काम करें दोस्तों सब square feet में पलोडेरिया माब आ जाता है सेंपल के तोर पे ले लिए हैं दोस्त की 1 hectare equal to 2.471 hectare होता है similar 1 hectare equal to 0.404686 hectare होता है similar दोस्तो 1 hectare equal to 4046.86 meter square होता है 1 meter square equal to 0.000247105 hectare होता है 1 meter square equal to 10.7639 square feet होता है 1 feet square equal to 0.092903 meter square होता है दोस्तो अब चलते हैं शुरू हम square लिए है 25 उसका length है तो number 1 दिए है दोस्तो इसमें हम लोग जानेंगे पूरा example के साथ तो उसका area निकलना है दोस्तो तो जो है इसका area यह square और चारो तरब जो होता है दोस्तो लिए तो जो होता है उसको यह कहते है जैसे कि यहाँ से यहाँ होगे यह इसको हम लोग यह square तो यह 25 तो 25 का square 2625 square हो गया दोस्तो इसका area निकल गया आप similar चाहते हैं दोस्तो next example पर क्योंकि आप बहुत सारा जैसे triangle, rectangle, square, side साब आता है दोस्तो तो सबको जानना जरूरी होता है तो इसके बाद देखेंगे second पर triangle तो triangle में दोस्तो जैसे कि देख रहे हैं आप लोग इसका जो है 30 feet जो है height है और base जो है 40 feet तो इसका जो area निकल लेंगे दोस्तो area निकल लेंगे तो half into b into h इसका निकल जाएंगे total half 40, 30 equal to 600 feet square feet दोस्तो इसका निकल गए area similar दोस्तो third में, third में देखेंगे area of circle तो 15 feet होगे दोस्तो और उसका area जो होता है दोस्तो पायर square तो pi कमान 3.14 और उसका radius का आधा 15 feet equal to 706.86 square feet होगे दोस्तो इसका total area similar तरह दोस्तो रेक्टेंगल आप रेक्टेंगल का देखते लो तो 27 feet जो है आपका दोस्तो height है यह बेस ले सकते बी और 54 जो है इसका length है तो उसको इसका जो दोस्तो फर्मूल होता है है रेक्टेंगल का यह इंटू बी तो यह इंटू बी के कर दिये 54 इंटू 27 14 हो गया देखते दोस्तों उसके बाद देखते है पेंड़ा दोस्तों तो तो यहां पे आप ज्यादा नहीं लिखे है बस फर्मूल लिखे है उसके बाद जो दोनों का प्रियांगल है उसको भी एकर के भी इंटू से मल्ली भरे करते है दोस्तों यह इस्टा इंसर यह इसके इंसर है उसके लृटाल एरिया को लिख दिये है दोस्तो ज्यादा केल्कुलेशन और इसका जो है वाइब इन दोनों का जो है इन दोनों का नीकल गया 239, 249 इन दोनों का वो गया और इसका जो दोट डिवाइड कीए दोस्तो उसमें से जो है ये length जो है बेश जो है 10 और height जो है 40 और 22 है एक दो तो दो से multiply लिखती है 467 निकल गया आपको सबसे जरुरह होता है देखे दोस्तों complicated rectangle rectangle फिर rectangle triangle ऊशक्ता है कि समीh square भी आ जाए तो आप आसानी से निकाल सकते है क्योंकि सब थो आपको दिखा दिया है सब उसी तरह आपको जोड़के निकलना है तो यहाँ पर कोई दिक्कात नहीं होगा दोस्तो चलते दोस्ति इसका एरिया निकल लेते है एरिया ओफ अब अब दी फ्लोट इसका जो है टोटाल एरिया निकलेंगे दोस्तो टोटाल एरिया निकलेंगे दोस्तो एरिया निकल दिये सबसे पहले एक दो तीन नमरिंग कर दि है उसका होगी आपका दोस्तो 612.5 फीट टोटल होगी 484837.5 फीट तो इस तरीके साब एरिया निकल सकते हैं दोस्तो साब पूरा सुरोष भी कहें डाउट है दोस्तो तो कॉमेंट केजिए जेतना जालते हो सके आप लोग का कॉमेंट का अंसर आप लोग तक पहुंचाने का क आइकन को भी प्रेस कर दिजिए दोस्तो ताकि हर नोट रिपकेशन आप लोग को मिल साइक दोस्तो तो यहां तक देखने के लिए और तब तक के लिए मिलते हैं आगला वीडियो में फिर दोस्तो